दोस्तों बागे लक्ष्मी काने वाला एपिसोड आप लोगों के लिए घ्रना ही दिल्चस्प देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है क्योंकि दोस्तों इस समय विकरांत होगा जल्दी ही पुलिस की गिरप्त में क्योंकि दोस्तों इस समय विकरांत के बारे में सब कुछ पता चल गया है कि वो लक्ष्मी से साधी कर रहा है और रिसी ने विरोध किया तो रिसी के उपर भी अटेक किया है दोस्तों आप लोग जानते हैं कि कहानी में एक नहीं बलकि आभी समय लगने वाली है जड़ी आरोपो की क्योंकि रिसी ने बहुत पहले ही बता दिया था कि विकरांट सही लड़का नहीं है लेकिन दोस्तों किसी ने रिसी की बात पर भरोसा नहीं किया था वहें बात की जाएं मलिस्का की तो मलिस्का को पता भी था कि हाँ विक्रांत पहले से ही साधी सुदा है लेकिन मलिस्का ने इस बात को खुद आप जाने के दवाए के राखा ताकि किसी को भी किसी भी तरीका का साकुत्पन न हो सके और लक्षमी की साधी जल से जल होके और इ कोसिस करेगा उस समय के लिए साधी रुख जाएगा जैसे ही रिशी को होस आएगा रिशी उसके बार में सब्री कहानी को असली तरीका से बताता हुआ नजर आएगा सच-सच की आकिरकार उसके साथ मैं क्या माजरा बना था आप लोग जानते ही हैं कि लगातार कहानी को नई दिशा देने की कोसिस कर रहा था विकरांत लेकिन दोस्तों विकरांत का होने वाड़ा कुछ नहीं है आप लोग जानते हैं कि समय कहानी कैई माईनों में बहुत ज़्यादा अलग देखने को मिल रही है जी हाँ दोस्तों आप लोग जानते हैं कि हाँ पर मलिस्का को भी एक और टूश्वरी होने जा रही है दोस्तों साथ ही दोस्तों आप लोगों के सामने मैं हूँ रोहित नागर चैनल को सस्क्राइब करने के बाद मैं वीडियो को लाइक करें एंड कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बताए गाइज कैसे लग रही है आपको मेरी वीडियो यह लुड़ यहाया थीटेज आएजन वीडियो जोपर लोहित Crane